Hello friends, कैसे हैं आप सब। बारिश का मौसम चल रहा है और ऐसे में चटपटे पकौड़े कचौड़ी सभी को बहुत पसंद होते हैं। लेकिन आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये बहुत ही Tasty सा नाश्ता जिसे मैंने बनाया है बहुत ही Healthy तरीके से, साथ ही बिना फ्राई किए। और आप देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। चलिए फटाफट से इस मज़ेदार सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। पसंद आएगी तो शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए दोस्तों मैंने ले लिए स्प्राउट्स, जो बहुत ही Healthy ऑप्शन है। अगर आपके पास ये स्प्राउट्स ना हो तो आप साबुत मूंग को भिगा कर भी रख सकते हैं। तो ये अगर मेज़रमेंट से नापें तो ये एक कप स्प्राउट्स थे मेरे पास। मेरे पास ये मूंग और चने के स्प्राउट्स थे। आप इस नाश्ते को खाली मूंग से भी बना सकते हैं। और अब मैंने इसमें डाल दी दो से तीन बड़े चम्मच दही की। ये मैंने फ्रेश दही लिया है और इन सारी चीज़ों को पीस लें। देखिए ये इस तरह के टेक्सचर में पीसेगा, मतलब बहुत फाइन नहीं हो पाता, तो उस तरीके से आप एक दरदरा सा टेक्सचर इसका पीस लें। और अब इसे मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बाउल में। आपको ध्यान रखना है कि इस मिक्स को आपको बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं रखना है। और अब इसमें मैंने डाल दी आधा कप सूजी। जिस कप से मैंने स्प्राउट्स नापे थे ये समझिए कि उसका हाफ कप मैंने इसमें सूजी डाली है, मतलब जितने स्प्राउट्स हैं उसकी आधी सूजी है। और पानी का इस्तेमाल अभी बिल्कुल भी नहीं करना है। और बस इस सूजी को अच्छे से आप इस मिक्स के साथ मिला दें और मिलाने के बाद 10 मिनट रेस्ट के लिए छोड़ दें, क्योंकि सूजी काफ़ी फूलती है जैसे ही इस तरह की चीज़ों में जाती है, तो इसके लिए इसका रेस्ट पे रखना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने अच्छे से कर लिया मिक्स और 10 मिनट इसको छोड़ दिया। तो देखिए 10 मिनट बाद हमारी सूजी काफ़ी अच्छे से फूल गई थी और आप देख सकते हैं कि हमारा मिक्स काफ़ी अच्छे से एकदम थिक जैसा हो गया है। तो इस नाश्ते के लिए हमें ऐसा ही मिक्स चाहिए। अब मैंने इसमें डाल दिया आधा छोटी चम्मच नमक, वन फोर छोटी चम्मच हल्दी पाउडर मैं डाल रही हूँ जिससे अच्छा कलर आएगा, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक पिंच हींग और थोड़ा सा मैंने डाल दिया गरम मसाला। और अब मैं ले रही हूँ कुछ सब्जियाँ, तो मैंने ले ली दो से तीन हरी मिर्चें, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज और थोड़ी सी बारीक कटी हुई कैप्सिकम। सब्जी आप इसमें अगर और भी पसंद करते हैं तो ऐड कर सकते हैं और अगर सब्जी नहीं पसंद करते तो आप खाली प्याज से भी इसको बना सकते हैं। और जो लोग प्याज खाना नहीं पसंद करते तो वो कुछ और सब्जी ऐड कर सकते हैं या फिर इसे प्लेन ही बना सकते हैं। और अब इन सारी सब्जियों को मिलाकर अच्छे से कर लें मिक्स, जिससे सारी सब्जियां और मसाले इस पूरे मिक्स में अच्छे से मिल जाएं। चाहे तो हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं, चाहे तो स्पून से भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन बस ध्यान रखें कि इक्वली सारा मसाला और सब्जियां पूरे मिक्स में आपकी अच्छे से मिल जाएं।
तो देखिए मैंने इसे काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें डाल रही हूँ मैं बिल्कुल एक पिंच खाने का सोडा। बहुत ज़्यादा नहीं डाला मैंने, बिल्कुल एक चुटकी ही डाला है। तो आपको भी एक चुटकी ही डालना है। अगर आप सोडा पसंद नहीं करते तो आप वन फोर्थ छोटा चम्मच इनो का भी इसमें डाल सकते हैं। और इस सोडे को भी मैंने काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो बस अब ये जो हमारा मिक्सचर है ये नाश्ता बनाने के लिए एकदम से रेडी है। देखिए सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं, मतलब कहीं भी कम ज़्यादा मुझे नहीं फील हो रहा है। बिल्कुल इसी तरीके से आपको सारी चीज़ों को मिला लेना है। क्योंकि इस नाश्ते को मैं फ्राई नहीं करने वाली हूँ तो मैंने ले ली इस तरह की एक छलनी और इसे थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लिया, क्योंकि जिससे हम इस नाश्ते को स्टीम करें तो ये बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। और अब हाथों पर लगा लें थोड़ा सा पानी और थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन आप लें इसका और इसे वड़ों का आकार दे दें। पहले इस तरीके से राउंड करें, बहुत ही आसानी से बन जाएंगे और बीच में इस तरीके से होल कर दें। तो ये देखिए हमारा बहुत ही अच्छा वड़ा एकदम बन गया है और इन्हें इस छलनी में थोड़े थोड़े से गैप पर आप रखते चले जाएं। तो देखिए इन्हें बनाने में बिल्कुल परेशानी नहीं होगी, क्योंकि हमारा जो मिक्स है वो एकदम परफेक्ट है, ना बिल्कुल लूज़ है ना ही बहुत ज़्यादा टाइट है। तो आपको बिल्कुल ऐसा ही मिक्स रखना है। तो इस तरीके से एक बार में जितने बड़े आराम से आ जाएं तो आप उतने रख दें। अब मैंने एक कढ़ाई में पानी को बॉयल होने के लिए रख दिया था और अब इसे मैं इसे करीब 10 से 15 मिनट स्टीम होने दूँगी। जब लगेगा कि ऊपर से सेटल हो गए हैं तो देखिए करीब 15 मिनट लगे और ये काफ़ी अच्छे से ऊपर से सेटल नज़र आ रहे हैं। तो बस अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और इन्हें निकाल लें। और निकालने के बाद आपको इन्हें पहले कम्प्लीटली ठंडा होने देना है, गरम को ना छेड़ें आप। तो देखिए जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएं तब मैंने इन्हें आराम से निकाल लिया है। तो देखिए आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं। तो अब मैंने ले ली एक कढ़ाई और इसमें डाल दिया एक बड़ा चम्मच ऑयल का। जैसे ही ऑयल गर्म हुआ इसमें थोड़ा सा हींग, दो सूखी लाल मिर्चें, आधा चम्मच राई और आधा चम्मच वाइट तिल डाले, थोड़ा सा करी पत्ता डाला और उसके बाद इन सारी चीज़ों को तड़कने तक बस पका लिया। एक मिनट मुश्किल से आपको लगेगा इसे करने में। और ये जो हमने बड़े रखे थे इनको इसमें मिक्स कर दिया और अच्छे से इस मसाले के साथ कोट करते हुए बस एक से दो मिनट आपको इन्हें भून लेना है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इनका। लेकिन अगर आप ऑयल से बिल्कुल ही परहेज करते हैं तो आप इसे बिना फ्राई किए भी खा सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स वगैरह स्प्रिंकल करके ये ऐसे भी बहुत ही Tasty लगने वाले हैं। तो देखिए मैंने दो मिनट इन्हें अच्छे से एक फ्राई जैसा कर लिया है और आप देख सकते हैं इनका कलर और टेक्सचर ये कितने अच्छे नज़र आ रहे हैं। तो लीजिए हमारा ये Tasty सा नाश्ता बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे बड़े हमारे बिना फ्राई किए बनकर रेडी हैं। तो मेरे पास रखी थी नारियल की चटनी। चटनी का लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूँगी, तो आप जाकर चेक कर सकते हैं। आप किसी भी चटनी के साथ इसे इंजॉय कर सकते हैं, चाहे तो ग्रीन हो चाहे टोमेटो सॉस हो। और आप देख सकते हैं कितने अच्छे स्पॉन्जी वड़े हमारे बिना फ्राई किए बनकर रेडी हो गए हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो एक बार इस नाश्ते को आप भी ज़रूर ट्राई करें। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।